ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर गतिमान एक्सप्रेस ट्रेन से श्योपुर जाने के लिए आए केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने बड़ा बयान दिया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर चंबल आगमन पर केंद्रीय मंत्री यादव ने कहा कि चंबल सबको शरण देने वाली है। भारत में चीता विलुप्त हो रहा था, लेकिन पुनर्स्थापना के प्रयास किए जा रहे हैं। पीएम ने COP20 में मंत्र दिया था, कूनों में बेहतरीन प्रबंधन किया गया है। इसमें इकोलॉजिकल सिस्टम में सुधार, पर्यटन का विकास, भारत की अनुकूल छवि बनेगी, फ्लोरा फोला प्रबंधन ठीक होगा और रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। शुरू में नामीबिया से 8 चीते आएंगे और इसके बाद कुल मिलाकर नामीबिया और साउथ अफ्रीका से 25 चीते आएंगे।
प्रधानमंत्री जी ने COP26 में जो मंत्र दिया था लाइफ का, एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफ स्टाइल, उसके कारण ये सारा कार्य संभव हो पाया है। हम जानते हैं कि बड़े कार्निवोर में, जिसमें लॉयन है, जिसमें टाइगर है, जिसमें लेपर्ड है, उसमें एक बड़ी प्रजाति चीता भारत से विलुप्त हो गई थी। ऐसे में हमारा ये दायित्व भी बनता है कि इस बिग कैट अलायंस में जो एक बड़ा जानवर भारत में विलुप्त हो गया था, उसकी पुनर्स्थापना की जाए। सर्वोच्च न्यायालय में भी सरकार ने बहुत अच्छे तरीके से विषयों को रखा। इकोलॉजिकल सिस्टम में सुधार होगा, क्षेत्र के पर्यटन का विकास होगा, भारत की पर्यावरण अनुकूल छवि जाएगी, यहाँ के फ्लोरा और फोना जो है उसका प्रबंधन ठीक से होगा और इसके साथ ही साथ इस क्षेत्र में रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे। शुरू में जो नामीबिया से आएंगे वो 8 आएंगे, लेकिन भविष्य में नामीबिया और साउथ अफ्रीका दोनों से मिलाकर 25 से ज़्यादा चीते आएंगे।